हाई गाईज, वेडिंग और पेस्टिव सिजन आ गया है, तो ग्लोइंग स्कीन चाहिए, तो एक्स्टेनल ग्लो के लिए तो जडेक सालून है, और इंटरनल ग्लो के लिए भी जडेक सालून ही है, तो आज मैं आपके लिए लेके आ रहे हैं कुछ स्कीन टिप्स इंटरनल ग में चाहती और हमाय स्कीन सेल्स को रिफ्रेश करता है एंद के मॉर्मिंग में आप फ्लोई स्कीन के साथ उठते हो थर्ड, have a balanced diet, include fresh foods and vegetables in your diet and proteins प्रोटीन्स हमाय स्कीन टिशू को ब्यूल्ट और रिपेर करने में हेल्प करता है उससे आपकी स्कीन ब्लो करेगी फौर्थ, डेली एक्सेस करने से आपकी स्कीन बूस्ट करती है और आपका ब्लोड फ्लोगी इंक्रीज होता है उसके वज़ए से आपके स्कीन सेल्स को fresh oxygen और nutrients मिलता है फिफ्थ, आपको stress manage करना चाहिए क्योंकि ज्यादा stress लने से हमारी स्कीन dull और tired लगती है meditation और deep breathing की खट से हम हमारी स्कीन को manage करते हैं और हमारी स्कीन healthy और growing लगेगी next आपको गल से निकलने से पहले 30 minutes sunscreen लगाने चाहिए क्योंकि उससे आपकी स्कीन protected रहेगी और sun के harmful effects के वज़े से भी बची रहेगी